Hello everyone, very good morning to all of you. आज के दिन की शुरुआत करेंगे 9 JANUARY 2022 के CURRENT AFFAIRS के साथ। पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा, हर एक क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। पीडीएफ और टेलीग्राम दोनों का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप दोनों को अवेल कर सकते हो डिस्क्रिप्शन से। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और पहला क्वेश्चन है आज का, ये कौन सी राज्य सरकार या यूटी सरकार है जिसको अभी हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा सिलेक्ट किया गया है नेशनल यूथ फेस्टिवल की मेजबानी के लिए? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद सिलेक्ट किया है नेशनल यूथ फेस्टिवल के लिए मेजबानी करने के लिए इस बार पुडुचेरी को। तो कहने का मतलब यह है कि इस बार का नेशनल यूथ फेस्टिवल 2022 को होस्ट कर रहा है पुडुचेरी। और इस बार कौन सा संस्करण इसका मनाया जा रहा है, तो ध्यान रखिएगा इसका 25वां संस्करण इस बार मनाया जा रहा है। और नेशनल यूथ फेस्टिवल बेसिकली इस मकसद से मनाया जाता है कि पूरे भारत भर का जो युवा है उसको एंटरप्रेन्योरशिप, एजुकेशन और स्पोर्ट्स इन सभी मामलों में आगे आने का मौका मिले। पुडुचेरी में अभी पिछले ही साल एन रंगासामी की सरकार आई है और यहाँ पे गवर्नर हैं तमिलसई सुंदरराजन। सिक्किम में पी एस तमांग की सरकार है, लक्षद्वीप के गवर्नर हैं इस टाइम पे प्रफुल्ल पटेल और केरल में पिनाराई विजयन की सरकार है। अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में बैंक ऑफ बड़ौदा की तरफ से ब्रांड एंडोर्सर के रूप में किसको साइन किया गया है? तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने ब्रांड एंडोर्सर के रूप में साइन किया है शेफाली वर्मा को। बैंक ऑफ बड़ौदा की बात करें तो इसकी स्थापना 1908 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है वडोदरा और इसके चेयरपर्सन है इस टाइम पे संजीव चड्ढा। कौन है? संजीव चड्ढा। अगला क्वेश्चन है, who has taken charge as inspector general of Assam Rifle? अभी हाल ही में आसाम राइफल की नॉर्थ विंग के इंस्पेक्टर जनरल के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है? तो ये अपॉइंट किए गए हैं मेजर जनरल विकास लखेरा। कौन है? विकास लखेरा। और इन्होंने सक्सीड किया है मेजर जनरल वीपीएस कौशिक को। ये है वीपीएस कौशिक। तो इन्होंने चार्ज दिया किसको? विकास लखेरा को। एंड अगर आसाम राइफल की बात करें तो ये भारत की सबसे पुरानी रेजिमेंट्स में से एक है। इसकी स्थापना 1835 में करी गई थी और इसका हेडक्वार्टर है शिलोंग। क्या है? शिलोंग। एक चीज और ध्यान रखिएगा, मेजर जनरल विकास लखेरा जो है ये आसाम राइफल के 20वें इंस्पेक्टर जनरल के रूप में अपॉइंट किए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सी कंपनी है जिसको अभी हाल ही में पासपोर्ट सेवा प्रोग्राम के सेकंड फेज के लिए भारत सरकार द्वारा सिलेक्ट किया गया है? तो पासपोर्ट सेवा प्रोग्राम जो है बेसिकली ये भारत सरकार के द्वारा चलाया जा रहा है और इसका मेन मोटो ये है कि पासपोर्ट का हमारा जितना भी प्रोसीजर है उसको डिजिटाइज कर दिया जाए पूरे तरीके से, मतलब सब ऑनलाइन कर दिया जाए, जिससे कि एक बार में किसी का पासपोर्ट नंबर डाला जाए, उसकी पूरी हिस्ट्री और डिटेल्स निकल आए। तो इसके लिए अभी तक भी टीसीएस के पास ही कॉन्ट्रैक्ट था। टीसीएस के काम को उत्कृष्टता के साथ देखते हुए, मतलब इनके बेहतर काम को देखते हुए सरकार ने डिसाइड किया है कि पासपोर्ट सेवा प्रोग्राम के दूसरे फेज में भी टीसीएस ही काम करेगी, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज।
और टीसीएस को पासपोर्ट के मामले में, इस पूरे डिजिटाइज प्रोसीजर के मामले में रिलायबल, ट्रांसपेरेंट और ग्लोबल बेंचमार्क तक का इनका काम माना गया है। इस वजह से दूसरे फ़ेज़ में पासपोर्ट सेवा प्रोग्राम के लिए टीसीएस को ही चुना गया है सरकार द्वारा। और टीसीएस की अगर बात करें तो इसकी स्थापना करी गई थी 1968 में। टीसीएस का हेडक्वार्टर है मुंबई और इसके सीईओ हैं इस टाइम पे राजेश गोपीनाथन। और पासपोर्ट सेवा प्रोग्राम कौन से ईयर में स्टार्ट किया गया? इसको स्टार्ट किया गया था भारत सरकार द्वारा साल 2008 में। अगला क्वेश्चन है which edition of conference on e governance has been inaugurated अभी हाल ही में ई गवर्नेंस पर जो सम्मेलन है, इसका कौन सा संस्करण है जिसकी शुरुआत करी गई है? इस बार इसका चौथा संस्करण मनाया जा रहा है ई गवर्नेंस का। अब देखिए ई गवर्नेंस कॉन्फ्रेंस की इस बार की थीम क्या थी? तो 2022 की इस बार की थीम है India's techade digital governance in a post pandemic world. कहने का मतलब यह है कि ई गवर्नेंस कॉन्फ्रेंस हर साल इस वजह से मनाई जाती है कि पूरे भारत भर में हमारे जितने भी डिपार्टमेंट हैं, जितनी भी स्कीम्स हैं, उन सभी को कहीं ना कहीं डिजिटाइज किया जाए, डिजिटल किया जाए। तो हमें डिजिटल एरा की ओर बढ़ना है। और इसका शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? डॉक्टर जितेंद्र सिंह के द्वारा इसका शुभारंभ किया गया। आपको याद होगा कल के करंट अफेयर में मैंने आपको बताया था डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने भारत के पहले ओपन रॉक म्यूजियम की स्थापना करी है। कहाँ पर स्थापना करी है? हैदराबाद में। तो ये हैदराबाद के दौरे पर थे और हैदराबाद में ही इस बार की ई गवर्नेंस कॉन्फ्रेंस को आयोजित किया जा रहा है। ओके, तो तीन से चार चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। ई गवर्नेंस कॉन्फ्रेंस हैदराबाद में आयोजित करी जा रही है। दूसरी चीज, कौन सा संस्करण है? चौबीसवां संस्करण है। तीसरी चीज, किसके द्वारा उद्घाटन किया गया? तो डॉक्टर जितेंद्र सिंह के द्वारा इनॉग्रेशन किया गया और थीम ये रही। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सी राज्य सरकार है जिसके द्वारा अभी हाल ही में एनडीडीबी के साथ एक पैक्ट साइन किया गया है? एनडीडीबी जिसको हम लोग नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के नाम से जानते हैं। तो ये राज्य सरकार है आसाम में हिमंता बिस्वा शर्मा की सरकार। अब इसका मेन मोटो ये है कि आसाम के अंदर ऐसे किसान जो कि दूध का उत्पादन करते हैं उनको कहीं ना कहीं एनडीडीबी की तरफ से टेक्नोलॉजी का फायदा मिलेगा और जिससे कि उनकी इनकम डबल होगी। आसाम के अंदर ऐसे कितने किसान हैं जिनको इस एमओयू का फायदा मिलेगा? तो ध्यान रखिए, ऐसे एक लाख पिछहत्तर हजार किसान हैं जिनको इसका फायदा मिलेगा। एनडीडीबी की बात करें तो इसकी स्थापना 1965 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है आनंद और इसके चेयरपर्सन है इस टाइम पे मिनेश शाह। क्या नाम है? मिनेश शाह। और आसाम में इस टाइम पे गवर्नर कौन है? ये है डॉक्टर जगदीश मुखी। छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल की सरकार है, मेघालय में कॉनराड संगमा की सरकार है और गुजरात में भूपेंद्र पटेल की सरकार है।
अगला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में केरल के स्टेट चलचित्र एकेडमी के चेयरपर्सन के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है? तो केरल राज्य के चलचित्र एकेडमी के अध्यक्ष के रूप में अभी हाल ही में अपॉइंट किए गए हैं रंजीत बालाकृष्णन। कौन है ये? रंजीत बालाकृष्णन। और ये बेसिकली मलयालम मूवी डायरेक्टर हैं। तो ये बनाए गए हैं नए चेयरपर्सन केरला स्टेट चलचित्र एकेडमी में। अभी हाल ही में एक किताब लॉन्च हुई है। इस किताब का नाम है ममता बियॉन्ड 2021। ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये किताब लिखी गई है जयंत घोषाल के द्वारा। और ये जो किताब है, आप इस किताब के कवर पेज से ही समझ सकते हो, पूरे तरीके से ममता बनर्जी के पॉलिटिकल करियर के ऊपर लिखी गई ये किताब है। और ये किताब फाइनली मार्केट में आ रही है 24 जनवरी को, ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जैन को। ध्यान रखिएगा, ममता बनर्जी ने अभी जो विधानसभा के इलेक्शन लड़े थे पिछले साल, उसके ऊपर भी एक किताब लॉन्च करी गई थी जिसको बंगाल डायरी के नाम से लॉन्च किया गया था। वो किताब किसकी थी? उसके राइटर थे दीप हल्दर। कौन थे? दीप हल्दर। तो पिछले साल और अभी इस साल तक 2021 से 22 तक ममता बनर्जी के ऊपर दो किताबें लॉन्च हो चुकी हैं। एक दीप हल्दर के द्वारा बंगाल डायरी और दूसरी जयंत घोषाल लेकर आ रहे हैं ममता बियॉन्ड 2021। दोनों ही किताबें इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। पिछले साल पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी की पार्टी तृणमूल कांग्रेस ने 213 सीटें जीती थी और चुनाव हुए थे 8 चरणों में। अगला क्वेश्चन है, how many countries are participating in Sea Dragon 2022 exercise? Sea Dragon 2022 exercise हो रही है, इसमें कितने देश हिस्सा ले रहे हैं? तो इसमें इस बार टोटल 6 देश हिस्सा ले रहे हैं और इसको होस्ट कर रहा है अमेरिका। अमेरिका के अलावा टोटल जो 5 कंट्री हैं, इनमें से एक तो हो गया भारत, भारत हिस्सा ले रहा है, इसके बाद जापान हिस्सा ले रहा है, कनाडा भी इसमें हिस्सा ले रहा है, साउथ कोरिया इसमें हिस्सा ले रहा है, ऑस्ट्रेलिया भी है इसमें, ठीक है। तो टोटल कितने हो गए? 3 और 3, टोटल 6 देश इसमें हिस्सा ले रहे हैं। और जो ये सी ड्रैगन 2022 एक्सरसाइज है, ये बेसिकली एक तरीके की एंटी सबमरीन वॉरफेयर एक्सरसाइज है। इसमें हर कंट्रीज की, ये छइयों देशों की सबमरीन हिस्सा ले रही हैं। आपसे वेन्यू भी पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखिएगा ये एक्सरसाइज हो रही है पैसिफिक ओशियन में। कहाँ पर? पैसिफिक ओशियन। 5 जनवरी को ये एक्सरसाइज स्टार्ट हो गई थी। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सा राज्य है जिसने अभी हाल ही में नेशनल वाटर अवार्ड्स की कैटेगरी में फर्स्ट प्राइज जीता है 2022 में? तो फर्स्ट प्राइज इस बार नेशनल वाटर अवार्ड की कैटेगरी में जीतने वाला राज्य है उत्तर प्रदेश। देखिए, ये सम्मान इस हिसाब से दिया जाता है फर्स्ट सेकंड थर्ड कैटेगरी में कि कौन सा राज्य है जिसने पानी के संसाधनों को सबसे बेहतर तरीके से मैनेज किया है, और साथ में अपने रूरल एरियाज में दूर दराज तक लोगों को पानी की व्यवस्था से वंचित नहीं रहने दिया है। साथ में वाटर सैनिटाइजेशन पर भी ध्यान दिया है, पीने का पानी बिल्कुल रिच मिनरल्स वाला दिया है। तो इस तरीके से अगर पीने के पानी में गुणवत्ता में देखा जाए तो उत्तर प्रदेश रहा नंबर वन पे। तो नेशनल वाटर अवार्ड्स में फर्स्ट प्राइज मिला है इस बार उत्तर प्रदेश को, राजस्थान को सेकंड प्राइज मिला है और थर्ड प्राइज मिला है तमिलनाडु को। उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार है, राजस्थान में अशोक गहलोत की सरकार है, तमिलनाडु में एम के स्टालिन की सरकार है और मणिपुर में बीरेन्द्र सिंह की सरकार है। ध्यान रखिए, नेशनल वाटर अवार्ड्स जो है ये जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा दिए जाते हैं और जल शक्ति मंत्रालय इस टाइम पे गजेंद्र सिंह शेखावत के पास है। ध्यान रखिए, आज संडे है और हर संडे को दोपहर में 12 बजे टेस्ट होता है, तो आज फिर 12 बजे टेस्ट है। टेस्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। इस टेस्ट में मैंने 50 क्वेश्चन आपके लिए जीएस जीके के सेट किए हुए हैं, साथ में करंट अफेयर के भी क्वेश्चन आपको कुछ मिलेंगे। तो ये टेस्ट देना आप सबके लिए मैंडेटरी है। 40 मिनट का समय होगा जिसमें 50 क्वेश्चन आपको करने होंगे। टेस्ट आपका तभी खुलेगा जब आप कोड डालेंगे वरुण ट्रिपल सेवन। तो ये कोड अपने साथ रखिएगा, ध्यान रखिए वरुण ट्रिपल सेवन डालते ही आपका टेस्ट ओपन हो जाएगा। तो दोपहर में 12 बजे टेस्ट देना मत भूलिएगा। टेस्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। ध्यान रखिए, आपके लिए मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ, अवेल करना आपका काम है। और जो कल क्लासेस नहीं हो पाई हैं, कल शाम को किसी वजह से दोनों क्लासेस नहीं हो पाई हैं, वो क्लासेस आज सुबह एक क्लास 10 बजे ले रहा हूँ और दूसरी साढ़े बारह बजे ले रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए पूरे तरीके से सॉर्टेड है। आप एक काम करिएगा, सुबह 10 वाली क्लास का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से मिल जाएगा। साढ़े बारह वाली क्लास का भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। सुबह 10 बजे स्टैटिक जीके की क्लास जो कल नहीं हुई है वो होगी, ये तो सॉर्टेड है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन 12 बजे आप टेस्ट देना और 40 मिनट में आपका टेस्ट खत्म हो जाएगा। तो जो साढ़े बारह वाली क्लास है इसमें आप 10 मिनट बाद आ जाइएगा, ओके। तो दोनों क्लास के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और कॉम्बैट टेस्ट का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तीनों लिंक पे जाइए, वीडियो खत्म होते ही क्लिक करके रजिस्टर करिए खुद को। और हाँ, वरुण ट्रिपल सेवन कोड के साथ ही ये क्लास भी खुलेगी और टेस्ट भी खुलेगा। अगला क्वेश्चन है, ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने अभी हाल ही में भारत की अर्थव्यवस्था 2022 के लिए 9.2 प्रतिशत प्रिडिक्ट करी है? तो ये है एनएसओ। एनएसओ का मतलब है नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। तो भारत के नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस का कहना है कि 2022 में भारत की जो इकोनॉमी है, जो अर्थव्यवस्था है, ये 9.2 प्रतिशत की वृद्धि के साथ आगे बढ़ सकती है। और हमारे एनएसओ की स्थापना 2006 में करी गई थी। हेडक्वार्टर है इसका नई दिल्ली और इस टाइम पे इसके चेयरपर्सन है बिमल के रॉय। क्या नाम है? बिमल के रॉय।
आरबीआई 1935 में स्थापित किया गया था, वर्ल्ड बैंक 1944 और एसबीआई 1955। आरबीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई, वर्ल्ड बैंक का है वॉशिंगटन और एसबीआई का भी है मुंबई। आरबीआई के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट हैं डेविड मलपास और एसबीआई के चेयरपर्सन हैं दिनेश कुमार खारा। अगला क्वेश्चन है, डेर्क ने अभी हाल ही में स्कॉच सिल्वर अवार्ड जीता है कौन सी कैटेगरी में? तो देखिए डेर्क का मतलब क्या है, इसको बोलते हैं दिल्ली इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन, हिंदी में दिल्ली विद्युत विनियामक आयोग। तो जो दिल्ली की इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन है, इनको अभी कौन सी कैटेगरी में सिल्वर अवार्ड दिया गया है स्कॉच का? तो इनको पावर एंड एनर्जी के क्षेत्र में सिल्वर स्कॉच अवार्ड दिया गया है। जाहिर सी बात है क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन है। अगला क्वेश्चन है, Which defense force has started testing the Rafale marine fighter for use on its aircraft carrier? ये कौन सी हमारी डिफेंस यूनिट है जिसने अभी हाल ही में राफेल मरीन फाइटर का सफलतापूर्वक परीक्षण स्टार्ट कर दिया है एयरक्राफ्ट कैरियर के ऊपर इसको लैंड कराने के लिए? तो जाहिर सी बात है एयरक्राफ्ट कैरियर्स का यूज कौन सी यूनिट करती है? इंडियन नेवी करती है ना। तो नेवी में राफेल मरीन फाइटर की टेस्टिंग एयरक्राफ्ट कैरियर्स के ऊपर स्टार्ट हो गई है। राफेल की अगर बात करें तो इसको बनाने वाली कंपनी का नाम है डसॉल्ट एविएशन और ये कंपनी फ्रांस की कंपनी है। इसकी स्थापना करी गई थी उन्नीस सौ उनतीस में। इसका हेडक्वार्टर है पेरिस और इसके इस टाइम पे प्रेसिडेंट हैं एरिक ट्रैपर। क्या नाम है? एरिक ट्रैपर। और एक चीज ध्यान रखिएगा, Indian navy Rafale marine fighters को कहां पर टेस्ट कर रही है? तो ये चीज ध्यान रखिएगा, आईएनएस हंसा के ऊपर टेस्ट कर रही है। और हंसा कहाँ का आईएनएस है? ये गोवा पर बेस्ड है। तो गोवा में आईएनएस हंसा के ऊपर एयरक्राफ्ट कैरियर्स के ऊपर लैंडिंग की टेस्टिंग स्टार्ट हो चुकी है। एंड, uh, ध्यान रखिएगा, तीन से चार दिन पहले ही मैंने आपको बताया, अभी हाल ही में इंडियन कोस्ट गार्ड के नए चीफ अपॉइंट किए गए हैं। ये कौन है? ये है वी एस पठानिया। और वी एस पठानिया ने सक्सीड किया है किसको? के नटराजन को। अगला क्वेश्चन है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स का 25वां स्थापना दिवस अभी हाल ही में एड्रेस किया गया किसके द्वारा? तो इसको संबोधित किया है इस बार किसने? ये है पीयूष गोयल, क्योंकि पीयूष गोयल ही इस टाइम पे कंज्यूमर अफेयर्स मंत्रालय संभाल रहे हैं और वहीं पर ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड का काम होता है सीधा सीधा। इस वजह से पीयूष गोयल के ही द्वारा इसको एड्रेस किया गया। आपको पता है इंडियन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूट की स्थापना करी गई थी 1947 में और आज चल रहा है 2022, तो पूरे 75 साल हो गए हैं। वो एक अलग की बात है कि बाद में ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड इसका नाम रख दिया गया 1986 में, ठीक है। लेकिन इनिशियली ये पहले इंडियन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूशन ही था जब 1947 में इसकी स्थापना करी गई थी। अगला क्वेश्चन है, DPIIT is going to organise Startup India Innovation Week from which date? DPIIT का मतलब है department from promotion of industry and internal trade. तो इस डिपार्टमेंट के द्वारा स्टार्टअप इंडिया को लेकर इनोवेशन हफ्ता मनाया जा रहा है कब से कब तक? तो इसकी शुरुआत हो रही है कल से, मतलब 10 जनवरी से इसकी शुरुआत होगी और ये चलेगा 16 जनवरी तक। उम्मीद करता हूँ सभी क्वेश्चन क्लियर हो गए होंगे। फर्दर कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. आपका दिन मंगलमय हो।